Hello everyone, welcome to my YouTube channel A H helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, इस वीडियो में हम लोग एक New Facility के बारे में बात करेंगे जो IGNOU की तरफ से ओल्ड और न्यू दोनों ही स्टूडेंट के लिए Start किया गया है। आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। ah helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, IGNOU के स्टूडेंट हो तो हर एक एक ट्रस्टेड information पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। और देखो, जब भी आप IGNOU के किसी भी प्रोग्राम में Admission लेते हो तो अगर आप फ्रेश Admission लेते हो तो भी आपसे पूछा जाता है कि जो आपको स्टडी मटेरियल चाहिए वो किस फॉर्म में चाहिए, डिजिटल फॉर्म में चाहिए या फिर प्रिंटेड फॉर्म में चाहिए। अगर आप डिजिटल फॉर्म सेलेक्ट करते हो तो आपको 15% का डिस्काउंट मिलता है और अगर आप प्रिंटेड फॉर्म सेलेक्ट करते हो तो आपके घर पे बाई पोस्ट आपका बुक आता है। लेकिन डिजिटल फॉर्म में आपके पास कोई भी बुक नहीं आता है, आपको डिस्काउंट मिल जाता है 15%, जितना भी आपका कोर्स का फीस होगा उतना, लेकिन आपको फिर ऑनलाइन पीडीएफ फाइल से ही पढ़ना पड़ता है। यानी कि जो IGNOU की तरफ से ई ज्ञान कोष पे जितने भी बुक्स अपलोड किए गए हैं वही पीडीएफ फाइल में डाउनलोड करके आपको पढ़ाई करना पड़ता है। नाउ IGNOU के स्टूडेंट जब ये 15% डिस्काउंट देखते हैं तो 15% डिस्काउंट लेने के चक्कर में उन्होंने डिजिटल फॉर्म तो सिलेक्ट कर लिया, लेकिन जब उनके पास बुक नहीं आता है और जब उनको पीडीएफ फाइल से पढ़ाई करना होता है तब उनको समझ में आता है कि पीडीएफ फाइल से पढ़ना कितना मुश्किल है। एंड उसके बाद से फिर उनको याद आता है कि काश हमने डिस्काउंट नहीं लिया हो, हुआ होता एंड अगर प्रिंटेड फॉर्म में ही लिया होता तो हम अच्छे से पढ़ाई कर पाते। लेकिन पहले IGNOU में ये ऑप्शन नहीं था कि आपने अगर सिलेक्ट कर लिया तो उसको चेंज कर पाओगे, लेकिन अब IGNOU ने ये ओल्ड और new स्टूडेंट दोनों के ही ये Facility दे दी है एंड प्रीवियस सेशन से ही ये Facility को Start कर दिया गया है और इस सेशन में भी जो भी स्टूडेंट ने Admission लिया है उनके लिए भी फॉर्म रिलीज कर दिया गया है। सो, जो भी स्टूडेंट ने फ्रेश Admission लेने के टाइम पे या फिर सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर में Re-Registration करने के टाइम पे गलती से या फिर जानबूझकर उन्होंने डिजिटल फॉर्म सेलेक्ट कर लिया था और 15% डिस्काउंट ले लिया था, लेकिन अभी उनको आ, ऐसा लग रहा है कि वो डिजिटल फॉर्म से पढ़ाई नहीं कर पाएंगे, उनको प्रिंटेड फॉर्म चाहिए, तो उनके घर पे बुक डिलीवर कर दिया जाएगा। बस आपको ये फॉर्म फिलअप करना होगा और जो आपको डिस्काउंट मिला था वो पैसा आपको IGNOU को लौटाना पड़ेगा, क्योंकि आपको 15% तो ऑलरेडी डिस्काउंट मिल गया था, तो वो पूरा पैसा आपको लौटाना पड़ेगा। मान लो आपका कोर्स का फी है 6000, तो उसका 15% हुआ 900 रुपया, ठीक है, तो आपको 900 लौटाना पड़ेगा। उसी तरीके से आपका जितना भी कोर्स का फी है उसका 15% जो आपको डिस्काउंट मिला है वो फी आप लौटा दोगे और ये फॉर्म को सेंड कर दोगे तो आपके घर पे बाई पोस्ट आपका जो बुक है वो डिलीवर कर दिया जाएगा। ठीक है, फॉर्म आप लोग के स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। पीडीएफ फाइल ah helpline चैनल का जो Telegram चैनल है वहां पे इस फॉर्म को अपलोड कर दिया गया है ना। फॉर्म में क्या क्या डिटेल फिलअप करना है, सिंपल सा फॉर्म है, यहाँ पे आपको अपना नेम लिखना है, अपना प्रोग्राम कोड लिखना है, उसके बाद से sorry program name, program code, enrolment number, कौन से सेशन में आपने Admission या Re-Registration करवाया है वो लिखना है, अमाउंट, अमाउंट यानी कि कितना आपको डिस्काउंट मिला था। जैसे मैंने बताया कि अगर 6000 का फीस है तो उसका 15% 900 होगा। उसी तरीके से जितना भी आपका फीस हुआ होगा एंड वो आपको Re-Registration करने के टाइम पे पता चल गया होगा या फिर न्यू Admission लिए होगे तब भी वहाँ पे पेमेंट डिटेल में पता चल गया होगा कि कितना आपको डिस्काउंट मिला है, ठीक है। तो वो अमाउंट यहाँ पे लिखोगे, उतने का डिमांड ड्राफ्ट बनाओगे आप in favour of IGNOU payable at New Delhi, ठीक है। डिमांड ड्राफ्ट का डेट बनाओगे, उसका नेम यहाँ पे लिखोगे एंड उसके बाद से यहाँ पे आपका नेम और आपका address, mobile number, email address देकर ये फॉर्म को यहाँ पे इस एड्रेस पे भेज देना to the registrar S R D IGNOU block three Baidanagari New Delhi one one zero zero six eight. And उसके बाद से फिर आपको आपका जो प्रिंटेड स्टडी मटेरियल है यानी कि बुक जो है वो आपके घर पे बाई पोस्ट भेज दिया जाएगा। तो ये जो फैसिलिटी है ये प्रीवियस सेशन से ही Start कर दिया गया था और इस सेशन में भी ये रीजनल सेंटर के ऑफिशियल वेबसाइट पे अपडेट किया गया, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट को या तो पता नहीं रहता है या फिर वो आई मीन पहले उनको लगता है कि हाँ चलो हम डिजिटल फॉर्म में पढ़ाई कर लेंगे, लेकिन जब वो लोग पीडीएफ फाइल से पढ़ाई करना Start करते हैं तब उनको पता चलता है कि पीडीएफ फाइल से पढ़ाई करना इतना भी ईजी नहीं है जितना लगता है, तो फिर उनके लिए काफ़ी मुश्किल होता है। फिर IGNOU का जो स्टडी मटेरियल है वो मार्केट में मिलता नहीं है एंड आपके पास और कोई ऑप्शन नहीं रहता है, ठीक है। तो ऐसे स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छा मौका है कि अगर उनको लगता है तो आप लोग ये फॉर्म को फिलअप करके प्रिंटेड स्टडी मटेरियल मंगा सकते हैं। तो ये अच्छी फैसिलिटी है जो IGNOU की तरफ से प्रीवियस सेशन से ही Start किया गया है। सो, समझ में आ गया आप लोग को। बस इतना जान लो कि सिर्फ उन्हीं स्टूडेंट को ये फॉर्म भेजना है जिनको स्टडी मटेरियल प्रिंटेड फॉर्म में चाहिए और उन्होंने डिजिटल फॉर्म में सिलेक्ट कर लिया था। बाकी अदर स्टूडेंट इस फॉर्म को नहीं फिलअप करना। ओके, तो ये सब था इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये Detail information मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। और अगर आप ah helpline चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.